पंजाब ड्रग्स केस में बड़ी कारेवाही करते हुए पंजाब की मान सरकार ने PPS अधिकारी रंजीत सिंग को बर्खास्त करने के आदेश जारी कर दिये हैं पंजाब हर्याना हाई कोड से पंजाब सरकार को सौपी गई ड्रग्स मामलों की सील बंद रिपोर्ट खोलने के बाद पंजाब सरकार ने ये पहला बड़ा एक्शन लिया है जानकारी के मुताबित PPS अधिकारी SSP मोगार राजीत सिंग का ड्रग्स तसकरों के साथ मिली भगत होने की मामले में नाम आने के चलते नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है और उनकी संपक्तियों की जाज करने के आदेश विजिलेंस को दे दिये गए है CM भगवद मान ने खुद ट्वीट करके इस अक्शन की जानकारी दी है CM मान ने कहा कि नशीले पदार्थों की तसकरी में शामल किसे भी व्यक्ति को बक्षा नहीं जाएगा सीलबन लिफाफो की रिपोर्ट की जाज के बाद राजीत संग को मादक पदार्थों की तसकरी के मामले में नामित किया गया है और विजिलेंस की मनी लॉंडरिंग कारिवाही की जाज के लिए तोरंत नौकरी से बरखास्त कर दिया गया है साथ ही जल्द ही आगे की कारेवाई की जाएगी बतादे कि हाई कोट ने SSP मोगर राजीत संग और इंसपेकर इंदरजीत संग के मामले में जाज के लिए आदेश STF को दिया था वहीं इस मामले में राजीत संग ने हाई कोट में अर्जीद आयर कहा था कि STF प्रमक हर प्रीट सिंग सिधू उनके मामले की निश्पक्ष जाज नहीं करेंगे हाई कोट ने अधिकारियों को SIT गठिट करने और जाज के आदेश दिये थे जाज कमीटे ने अपनी रिपोर्ट हाई को सौपी थी ड्रग्स केस में फसे राजीत सिंग और इंस्पेक्टर इंदरजीत सिंग समेत अन्य अधिकारियों के खिलाफ SIT ने जाज के बाद 2018 में हाई कोट में सील बंद रिपोर्ट सौपी थी तो और भी ऐसी वीडियोज को देखने के लिए आप जुरी रिजिन बावना टाइम्स के साथ नमस्कार